भारत के जंगलों में शेर, पेंदुआ और बाग की जलक आप देख सकते हो भारत में चीतों की प्रजाती विलिप्त हो गई थी लेकिन इन चारो जानवरों में डिफरेंट क्या है पहले नमबर पे है लोहम शेर हम इसा जंगल का राजा होता है शेर की गरदन और चेहरे पे काफी सारे बाल होते है सेर आलसी होते है सेर की लंबाई लगबख साथ फिट होती है सेर एक मातर ऐसे जानवर है जो एक साथ मिलकर सिकार करते है और एक साथ मिलकर भोजन की तलास करते है दूसरे नमबर पे है टाइगर है इन चारों जानवरों में बाग साइज में सबसे बड़ा होता है, बाग के सरीर पर धारिया होती है, बाग सेरों की तुलना में लंबे, आधिक मसुकलर और आम तोर पर वजन में भारी होते हैं, बागों के पैर मजबूत होते हैं, और ये सेरों की तुलना में बहुत ज्याद वाला जानवर है चीता कुछी सेकंड्स में 72 मीन परती घंटा की रफतार पकड़ सकता है लेकिन ये ज्यादा लंबा नहीं दोड़ते हैं सेर और बागों के मुकादे चीते बहुत ज्यादा पतले होते हैं कि सिर काफी छोटे होते हैं इसके अलावा इनकी कमर पतली होती है इ जो दहार नहीं सकता चोथे नमबर पर तेंदुआ भारत के कई लागों में तेंदुआ पाई जाते हैं तेंदुआ ये देखने में कुछ चीते जैसे लगते हैं लेकिन दोनों जानवरों में काफी ज्यादा डिफ्रेंट है चीते के सरी पर गोल धब्बे होते हैं जबकि इस जानवरों कि तेंदुआ के सरी पर रोशेट सैली के निसान होते हैं तेंदुआ चीतों की मुकाबले ज्यादा बड़ा और मोड़ा होता है यानि की थोड़ा मोड़ा थेंदुआ हिरं जैसे जानवर का सिकार करने के बाद उसे पेड़ के उपर ले जानना की तागत और अपना सपोर्ट हमारे लिए बनाए रखते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में